नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel mission next exam में। दोस्तों, आज हम टेस्ट लगाने वाले RTO के संकेत चिन्हों का। ये जो संकेत चिन्ह आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपकी परीक्षा में यहाँ से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और संकेत चिन्हों की एक हमने एक सेपरेट वीडियो भी बना रखी है और बहुत अच्छे तरीके से इन चिन्हों को हमने एक्सप्लेन भी किया है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। और मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि इस वीडियो को देखने से पहले आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। अगर आपने वो एक बार वीडियो देख ली तो आपसे एक भी जो है संकेत चिन्ह वाला क्वेश्चन नहीं बचने वाला। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों, अगर आपको ये PDF भी चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर ये जो है PDF डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों, अभी तक आपने हमारा ये वीडियो लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहला प्रश्न देखते हैं हम। पहला प्रश्न है हमारा, यह चिन्ह क्या संकेत करता है? तो आपको नीचे देखकर पता चल गया होगा कि जो ट्रायंगल दिया हुआ है एक नीचे और इसमें वाई आकार की आकृति बनी हुई है। तो इसे देखकर हमें बताना है कि क्या प्रदर्शित करता है। तो ये प्रदर्शित करता है वाई इंटरसेक्शन, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी आपको ये बताया गया है कि ये क्या संकेत करता है। तो इसमें आपको देखकर बताना है, तीन ऑप्शन रहे आपके सामने। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अनिवार्य आगे या दाएं मुड़े। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी आपको ये बताना है कि इसमें ये जो चिन्ह है ये क्या संकेत करता है। चलिए इसका राइट आंसर बताइए क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वाई अंतर अनुभाग बाएं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन पहले वाले का उल्टा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वाई अंतर अनुभाग दाहिने। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन में आपको दिख रहा होगा ये ट्रायंगल के अंदर जो एक गड्ढा सा बना हुआ है, तो ये क्या प्रदर्शित करता है, यानी क्या संकेत करता है? तो ये संकेत करता है एक खतरनाक गड्ढा, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, तो ये चिन्ह जो है क्या प्रदर्शित करता है, यानी ये क्या संकेत करता है? तो ये संकेत करता है संरक्षित स्तर क्रॉस, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा, आपको ये देखकर बताना है इसमें कि ये क्या संकेत हो रहा है इसमें। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, टी प्रतिच्छेदन ये संकेत करता है। चलिए अगले चिन्ह में देखते हैं। अगले चिन्ह में ये क्या प्रदर्शित करता है, यानी क्या संकेत करता है ये। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गोल घूमिए। चलिए <clears throat> अगला क्वेश्चन है हमारा, इसमें आपको देखकर बताना है यहाँ से, तो ये क्या संकेत करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक्सल बार सीमा ये संकेत करता है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, इसमें आपको देखकर बताना है कि ये क्या संकेत कर रहा है ये वाला चिन्ह। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दाएं तरफ रास्ता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा ये वाला, तो इस जो ये आकृति है हमारी, इस आकृति में हमें देख के बताना है कि ये क्या संकेत करता है। तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दाएँ और उल्टा घुमाव है। चलिए, ये जो क्वेश्चन है अगले वाला हमारा, ये पिछले वाले का बिल्कुल उल्टा है, तो इसमें हमें राइट आंसर बताना है इसका क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बाएं और उल्टा घुमाव है। चलिए आगे हम देखते हैं अगले वाला चिन्ह अपना, तो इसमें आपको बताना कि ये क्या संकेत करता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तो दाएँ बॉलो पिन बैंड ये संकेत करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये पहले वाले का उल्टा, तो इसमें आपको देखकर बताने कि ये क्या संकेत करता है। तो ये संकेत करता है ऑप्शन बी, बायां बाल पिन मोड़। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा, तो ये जो चिन्ह है ये क्या संकेत करता है आपको ये बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दाएं हाथ को घुमाव है। चलिए बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये वाला जो हमारा अगला क्वेश्चन है ये पिछले क्वेश्चन का ही बिल्कुल उल्टा है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, बाएं हाथ को घुमाव है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। ये आकृति आपको इसमें आकृति में देखकर बताने की क्या संकेत करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अनिवार्य आगे या बाएं मुड़े या बाएं बढ़े। चलिए अगला जो हमारा क्वेश्चन है इसमें आपको ये देखकर बताना है कि ये क्या संकेत करता है। चलिए बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अनिवार्य बाएं रखें। चलिए नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है इसमें आपको देखकर बताना है कि ये क्या संकेत करता है, ये वाला चिन्ह। चलिए ये जो चिन्ह है ये संकेत करता है रुकना या खड़ा होना निषेध है, तो बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा ये वाला जो चिन्ह है इसमें आपको देखकर बताना है कि ये क्या संकेत करता है। तो ये संकेत करता है केवल आगे की ओर बढ़। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आपको इस आकृति में देखकर बताना है कि ये क्या संकेत करता है। तो तीन ऑप्शन में से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, केवल साढ़े तीन मीटर ऊंचाई वाले वाहनों के लिए प्रवेश है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, तो इसमें आपको देखकर बताना है कि ये जो चिन्ह है ये क्या संकेत करता है। तो ये संकेत करता है ऑप्शन बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा दो मीटर से अधिक चौड़ाई वाले वाहन की प्रविष्टि नहीं है, यानी कि दो दो मीटर से अधिक चौड़ाई वाले वाहन यहाँ पर नहीं आ सकते, उसके लिए प्रवेश नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, यह चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? तो ये प्रदर्शित करता है ऑप्शन ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वाहन को 50 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक नहीं चलाना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये वाला, तो इसमें आपको बताना है, तो ये शायद अभी हमने पीछे भी करा है ये वाला क्वेश्चन, तो इसका करेक्ट आंसर बताइए क्या हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये हमने अभी पीछे भी कर लिया है क्वेश्चन। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। यह चिन्ह क्या संकेत करता है आप इसमें देखकर बताइए।
चलिए, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पैदल चलने वालों को निषेध है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यह चिन्ह क्या संकेत करता है? तो आप इस चिन्ह को देखकर बताना है और इन तीनों ऑप्शनों में से एक क्वेश्चन को आपको वो आंसर को चूज़ करना है। चलिए बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बाएं मुड़ना निषेध। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें बताना है ये वाला चिन्ह देखकर कि ये क्या संकेत करता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कार और मोटरसाइकिल के लिए कोई प्रविष्टि नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यह जो चिन्ह है ये क्या संकेत करता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ट्रक निषिद्ध। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा, यह चिन्ह क्या संकेत करता है? तो इसका करेक्ट आंसर बताइए क्या हो जाएगा। चलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रवेश निषिद्ध। चलिए बहुत अच्छे, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो आपको ये वाला जो चिन्ह है ये देखकर पता लगाना है कि इस ये क्या संकेत करता है। चलिए इसका तीन ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन चूज करना है। चलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बाईं ओर सड़क है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा, ये वाला चिन्ह आपको देखकर पता लगाना है कि ये क्या संकेत करता है। तो चलिए आपने इसका आंसर टिक कर लिया होगा, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए, ध्वनि हॉर्न अनिवार्य है। और ये जो चिन्ह वाला जो सिंबल है ये, इसकी हमने एक वीडियो पूरी डिटेल में बना रखी है, और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो इस वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। उस वीडियो को जाकर आप पहले देख लीजिए, जब भी आपको ये जो आप क्वेश्चन है बहुत अच्छे तरीके से इनको हल कर सकते हो। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, यह चिन्ह क्या संकेत करता है? तो इसको आपको देखकर बताना है इसमें। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अनिवार्य दाईं ओर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यह चिन्ह क्या प्रदर्शित करता है? तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पार्किंग नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यह चिन्ह क्या संकेत करता है? तो इसका करेक्ट आंसर को बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन बी, एक तरफ का रास्ता है और एक तरफ से ये कटा हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यह चिन्ह क्या संकेत करता है? तो यह संकेत करता है शांत स्थान, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो यह जो चिन्ह है ये क्या संकेत करता है? तो ये संकेत करता है ऑप्शन सी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रतिबंध का अंत। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये वाला, तो इसमें आपको देखकर बताना है कि ये चिन्ह जो है क्या संकेत करता है। तो ये संकेत करता आगे ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा संकीर्ण सड़क आगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये आपको देखकर बताना है कि इसमें क्या ये संकेत करता है ये वाला चिन्ह। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लेवल क्रॉसिंग संरक्षित। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये वाला, आपको इसमें देखकर बताना है कि ये जो चिन्ह है ये क्या संकेत करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ओवरटेक निषिद्ध। चलिए सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा ये वाला चिन्ह आपको देखकर बताना है कि इसमें ये क्या संकेत कर रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, क्रॉस रोड है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो इसमें आपको इस चिन्ह में देखकर बताना है कि ये जो चिन्ह है ये क्या प्रदर्शित करता है। चलिए बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा दाईं ओर पार्किंग की अनुमति है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा ये वाला चिन्ह आपको देखकर बताना है कि ये क्या प्रदर्शित करता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दाएं तरफ से आगे निकलने पर निषेध है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये वाला, तो आपको इस आकृति को देखकर बताने कि ये क्या संकेत करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दाईं ओर निषिद्ध। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा ये वाला, तो इसमें आपको ये वाली आकृति देखकर बताना है कि ये क्या संकेत करता है ये वाला चिन्ह। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हॉर्न प्रतिबंधित। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, आपको ये वाली आकृति यानी ये वाला चिन्ह आपको देखकर बताना है कि इसमें ये क्या संकेत करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, संकीर्ण पुल आगे। और इससे ही मिलता जुलता एक और क्वेश्चन है, वो संकीर्ण सड़क वाला है और ये संकीर्ण पुल वाला है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला क्वेश्चन है हमारा ये वाला, तो आपको ये चिन्ह जो है देखकर पता लगाने की क्या संकेत करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये अस्पताल को संकेत करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये वाला, तो आपको इस चिन्ह को देखकर पता लगाना है कि ये क्या संकेत करता है। तो ये संकेत करता है ऑप्शन ए, प्राथमिक चिकित्सा पद। चलिए, और जो पिछले वाला था ये साथ में बैठ था एक प्लस के चिन्ह के साथ, तो ये था अस्पताल का, और एक ये बस प्लस का चिन्ह है, तो ये प्राथमिक चिकित्सा पद का ये संकेत करता है। चलिए आगे हम देखते हैं ये वाला चिन्ह, ये वाला चिन्ह कि ये क्या संकेत करता है। तो निम्न चिन्ह का प्रतिनिधित्व करता है, तो ये करता है रुकने का, तो इस ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, तो ये वाला चिन्ह आपको देखकर बताने की ये क्या संकेत करता है।
तो ये संकेत करता है ऑप्शन सी को, अनिवार्य बाएं मुड़े। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये वाला। तो इस आकृति को देखकर आपको ये बताना है, यानी इस वाले चिन्ह को देखकर ये बताना है कि ये क्या संकेत करता है। तो ये संकेत करता है रास्ता देने का, तो ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा ये वाला, ये वाली आकृति यानी ये वाले चिन्ह को देखकर आपको ये बताना है कि ये क्या संकेत करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ये रास्ता दे, एक तरफ रास्ते का ये संकेत करता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। ये वाले आकृति को देखकर यानी ये वाले चिन्ह को देखकर आपको ये बताना है कि ये वाला जो चिन्ह है क्या संकेत कर रहा है। तो ये संकेत करता है यूटर्न निषेध का। चलिए अगली आकृति को देखकर बताना है कि ये क्या संकेत कर रहा है। तो ये संकेत कर रहा है पैदल चलने वालों का मार्ग, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज ये क्वेश्चन हम यहीं समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी कर दीजिए। और दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जब भी हम अपने चैनल पर कोई नई वीडियो अपलोड करें। और दोस्तों ये PDF आपको चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर ये PDF जो है डाउनलोड कर सकते हो। और दोस्तों आप वो वीडियो भी जरूर जाकर देख लीजिए, ये RTO के चिन्ह वाली, जिसकी, जिसको हमने बहुत अच्छे तरीके से डिफाइन किया है, और उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर वो वीडियो जरूर देख लीजिए, क्योंकि अगर आपने वो एक बार वो वीडियो देख ली तो आपसे ये जो चिन्ह वाला है एक भी क्वेश्चन नहीं बचेगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए MISSION NEXT EXAM। नमस्कार।